दोस्तों, हमारी आने वाली नई वीडियो देखने के लिए इस लाल कलर की सब्सक्राइब बटन को दबा लीजिए और साथ में इस घंटी को दबा दीजिए ताकि हम जैसे कोई नया वीडियो डालें, आप तक नोटिफिकेशन पहुँच सके।
नमस्कार दोस्तों, टेक चैंपियन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने मोबाइल फ़ोन के सिम कार्ड को कैसे लॉक कर सकते हैं, इसे लॉक करने के क्या-क्या फ़ायदे हैं और इसका एक नुकसान क्या है, वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो अगर आप भी अपने मोबाइल फ़ोन के सिम कार्ड को लॉक करना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहें। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंशु मौर्य और आप देख रहे हैं टेक चैंपियन यूट्यूब चैनल। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर नीचे आना है सिक्योरिटी के ऑप्शन पर। तो यहाँ पर जब आप आएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं सेटअप सिम कार्ड लॉक। हो सकता है कि आपके मोबाइल फ़ोन पर ऑप्शन हो अदर सिक्योरिटी ऑप्शन, तो वहाँ पर आप जाएंगे और वहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा सेटअप सिम कार्ड लॉक। तो यहाँ पर आप जब क्लिक करेंगे तो अब मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर आप अपने सिम कार्ड को कैसे लॉक कर सकते हैं। दोस्तों, जब आप यहाँ से इसे ऑन करेंगे, जिस किसी भी सिम पर आप लगाना चाहते हैं आप यहाँ पर लगा देंगे और यहाँ पर आप अपना पिन डाल देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं अपना पिन डाल देता हूँ। इसके बाद दोस्तों क्या होगा कि मान लो कि आपका फ़ोन चोरी हो जाता है या फिर आपका जो सिम है वो खो जाता है, कोई चोरी कर लेता है, तो इसके बाद अगर अब वो सिम कोई भी बंदा अपने मोबाइल फ़ोन पर डालेगा, जब वो उसे ओपन करेगा तो वहाँ पर उसको पासवर्ड मांगेगा, उसको पिन डालना होगा। जब तक वो पासवर्ड नहीं डालेगा तब तक आपके सिम पर नेटवर्क नहीं आएगा और कोई भी कॉल वो बंदा आपके फ़ोन से या फिर अपने फ़ोन पर इस सिम की मदद से नहीं कर सकता है। तो दोस्तों, इसका यूज़ आप इस तरीके से कर सकते हैं। दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ इसका नुकसान क्या है। आपको अपना ये पासवर्ड याद रखना है। अगर आप इसे गलती से भूल जाते हैं और यहाँ पर आप रॉन्ग पासवर्ड डालते हैं तीन बार, तो फिर आपका जो सिम कार्ड है वो लॉक हो जाएगा और इसके लिए आपको कस्टमर केयर को कॉल करना पड़ेगा और कॉल करने के बाद ही आपको वो कोड देंगे और उस कोड को डालने के बाद ही आपका सिम ओपन होगा। तो प्लीज़ दोस्तों, यही एक नुकसान है, तो आपको अपना पासवर्ड याद रखना है, उसे भूलना नहीं है। तो दोस्तों, ये थी सेटिंग जो मैं आपको बताने वाला था कि अगर आप एक स्मार्टफोन यूज़ करते हैं तो फिर आपको अपने फ़ोन के सिम कार्ड को लॉक करके ज़रूर रखना चाहिए, क्योंकि गलती से भी आपका सिम कार्ड चोरी हो सकता है, आपका मोबाइल फ़ोन खो सकता है। तो इस सेटिंग के करने के बाद आपके फ़ोन से, आपके सिम कार्ड से कोई भी कॉल वो बंदा नहीं कर पाएगा। तो आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। अगर आपको सच में वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाना और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। फिर दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई ट्रिक के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Good bye, take care, bye bye.